तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। एक अच्छा सा क्वेश्चन है। तो ये ये कहते हैं <coughs> कि sorry, the height at which the weight of the body same as the depth D, मतलब अगर मैं यहाँ से पॉइंट ए से ऊपर जाता हूँ तो इस हाइट पर, यहाँ से मैं ऊपर जाता हूँ तो इस हाइट पर कि इस बॉडी का वेट डब्लू वन है, ठीक है, एंड डेप्थ डी जाता हूँ और मैं यहाँ से नीचे जाता हूँ डेप्थ डी, तो यहाँ पर भी जो वेट है वो डेप्थ डी जाता हूँ तो यहाँ पर भी वेट डब्लू टू है। तो ये कह रहे हैं कि डब्लू वन बराबर है बच्चों डब्लू टू के, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी वाली मुसीबत वाली बात नहीं है। तो ये कहते हैं आर रेडियस है और डी डेप्थ है, तो, अ, same depth D from the surface of earth. तो हाइट एच की वैल्यू निकालनी है, तो हमें एच निकालना है in term, term of R. तो समझो जो है, आ, देखो वेट सेम है। अब ये बात आपको कैसे पता चलेगा कि बताया नहीं गया, ऊपर जाने के लिए दो फार्मूला लगता है, ठीक है, एक कम हाइट के लिए एक लार्जर हाइट के लिए, तो बताया नहीं गया तो मैं लार्जर हाइट के लिए ही ऊपर के लिए लगाता हूँ। तो जी इज इक्वल टू, तो क्योंकि वेट इज इक्वल टू होता है एम जी वन, तो ए आ जाएगा बराबर होगा weight W is equal to M G two. तो यहाँ से अगर जी वन जी, अगर जी वन और जी टू बराबर है तो वेट बराबर होगा। तो जी वन की वैल्यू एच हाइट, हाइट से जो वेरी करता है वो हम सबको याद है, और, अ, मैं लगा रहा हूँ कि स्मॉल हाइट नहीं लार्जर हाइट। तो जी इज इक्वल टू आर और आर प्लस एच का whole square is equal to depth के लिए तो एक ही फार्मूला है one minus D over R, ठीक है, बस सिंपल सी बात है। इसको सॉल्व करके एच निकालो, सोल्यूशन हो गया। जी ने जी को काट दिया, यहाँ से बचा आर स्क्वायर और यहाँ बचा आर प्लस एच का होल का स्क्वायर और ये one minus D over R. तो one minus D over R अगर तुम देखोगे तो बेसिकली अब इसको सॉल्व कर लो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा और ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। तो ए बनेगा R minus D, R minus D और ओवर, तो R minus D over R. तो ये जो डेप्थ डी है, अ, height H at which body है same, same weight as the same depth D. तो यहाँ जो डेप्थ डी है, जो डेप्थ डी है वो भी एच के इक्वल ही दिया है। तो यहाँ से मैं आर माइनस डी लिख सकता हूँ और अपान आर माइनस डी को मैं बड़े आराम से यहाँ लिख सकता हूँ प्यारे बच्चों कि हाँ R minus D is equal to H ये वाला। तो यहाँ से तुम देखोगे इधर बनेगा आ, इधर है R square upon R plus H का होल स्क्वायर। तो फाइनली ये एक अच्छा सा एक्सप्रेशन मिलने वाला है कि आर की power Q is equal to आर आर माइनस एच और आर प्लस एच का होल का स्क्वायर। तो अब एक काम करते हैं, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको मैं लिख सकता हूँ आर प्लस एच को होल स्क्वायर से आ, मतलब यहाँ तुम देखोगे तो आर माइनस एच और आर प्लस एच और ये आर प्लस एच लिखा जा सकता है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ R square minus H square is equal to R plus H और इसको मैं लिख सकता हूँ आर की पावर क्यू, समझ रहे हो, आर से मल्टीप्लाई के माइनस आर एच स्क्वायर और मैं यहाँ से लिख सकता हूँ प्लस आर स्क्वायर एच और माइनस एच की पावर क्यू। तो यहाँ से तुम देखोगे इधर बना था आर की पावर क्यू और आर क्यू माइनस आर यहाँ से आर और R H plus R square minus H square और यहाँ से मैंने इस वाले टर्म में मैंने एच को कॉमन ले लिया, ये मल्टीप्लाई नहीं हुआ है, यहाँ पर तुम देखोगे तो आ, यहाँ मल्टीप्लाई नहीं हुआ। तो आई होप कि ये सॉल्व तो कर ही सकते हो तुम, बट ये है कि चलो मैं भी मैं ही कर देता हूँ। तो ये आर क्यू आर क्यू इससे ख़त्म हो गया और यहाँ से तुम देखोगे इधर बचा जीरो, तो <clears throat> इधर बचा जीरो, तो ये जो जीरो वाला टर्म है यहाँ से, ये जो जीरो वाला टर्म है एच इसमें से कॉमन ले लिए, ये भी ए आर क्यू इससे ख़त्म हो गया और यहाँ से जब इधर जीरो बचा तो एच कॉमन था तो ये भी ख़त्म हो गया। तो इधर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बचा एच स्क्वायर और प्लस आर एच और माइनस आर का whole square is equal to zero. तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को तुम देखोगे तो एच की वैल्यू आ जाएगी माइनस बी, यहाँ से देखो minus B minus R plus minus B square minus four times A C R square under root और डिवाइड कर दें टू ए से। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो minus R plus minus five R square under root और डिवाइडेड बाई टू आर यहाँ से, तो टू आर टू आर यहाँ से टू आर की वैल्यू यहाँ पर यहाँ से ए की वैल्यू वन है तो ये आ जाएगा टू वन। तो यहाँ से फाइनली इसको सिंप्लीफाई करके लिख दो तो एच की वैल्यू इज इक्वल टू हमें जो चाहिए था तो हमें जो चाहिए था तो minus plus minus plus R और यहाँ से फाइव अंडर रूट आर ये बाहर आ गया और ये टू। तो फाइनली इसको ढंग से लिखो तो we just neglect the minus वाला, तो माइनस वाला को हमने नेग्लेक्ट किया तो आर हमने बाहर लिया तो रूट फाइव और minus one is equal to two. तो ये जो फाइनली है root five minus one, this is the final solution of this expression. तो आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा, कुछ था नहीं यहाँ पे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन था और उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हो। Thanks for watching this video. इस हिसाब से कौन सा ऑप्शन हमारा मैच कर जा रहा है, तो इस हिसाब से हमारा ए ऑप्शन मैच कर रहा है इसमें।